Hello students, welcome to my class. Today we will start the exercise 6.2. बेटा एक बात ध्यान में रखना कि जो सिक्स चैप्टर है इसका हर एक क्वेश्चन एक थ्योरम टाइप है। क्लियर? तो आपको हर एक क्वेश्चन जो है अच्छे से अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो जो वीडियो है पूरी एंड तक देखिए और सभी क्वेश्चंस को अपने नोटबुक के ऊपर साथ के साथ राइट करते जाइए। अब आपको एक डायग्राम दे रखी है, इसमें एक्स और वाई आपको शो हो रहा है ना यहाँ पर, तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है और साथ में ये बताना है कि जो ए बी और सी डी लाइंस दे रखी हैं दोनों आपस में क्या है, पैरेलल हैं। This is a sign of the parallel. ये देख रहे हो आप दो लाइंस, ये पैरेलल का साइन है। इन it means आपको A B parallel C D show करनी पड़ेगी। ठीक है, अब सोल्यूशन देखिए बेटा, एक बात आप ध्यान में रखना कि जब भी कोई दो लाइंस पैरेलल करनी है, ठीक है, तो हमने पढ़ा हुआ है कि अगर दो लाइंस पैरेलल हों तो ऑल्टरनेटिव एंगल्स, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स ये सभी इक्वल होते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आपको पैरेलल शो करनी है तो आप ऑल्टरनेटिव एंगल्स को इक्वल कर दोगे। अगर ऑल्टरनेटिव एंगल्स इक्वल हो चुके हैं तो आपकी जो लाइंस हैं वो पैरेलल हो जाएंगी। अब देखिए हम कैसे करते हैं। पहले तो एक्स वाई फाइंड आउट करते हैं। एक्स और फिफ्टी में क्या रिलेशन है, ये एक लाइन के ऊपर हैं दोनों एंगल्स, एक्स और फिफ्टी इस लाइन के ऊपर हैं। ठीक है, तो एक्स और फिफ्टी जो है एक लाइन के ऊपर है तो दोनों का सम क्या होगा, वन एटी होगा, ये लीनियर पेयर बन जाएंगे। ठीक है, और एक्स की वैल्यू आप फाइंड आउट कर लोगे, वन थर्टी आ गई। अब वाई देखिए, वाई और वन थर्टी जो हैं आपस में वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हैं, तो y is equal to direct आप वन थर्टी लिख सकते हो और साथ में लिख दोगे रीजन वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। ठीक है, दोनों इक्वेशन से देखिए x की वैल्यू वन थर्टी आ गई, y की वैल्यू वन थर्टी आ गई, x और y आपस में क्या हो गई, इक्वल हो गई। ठीक है, और इक्वल होने के बाद अब ये देखिए x इस साइड में है, अंदर है वो भी, और y दूसरी साइड में है, वो भी उसके लाइंस के अंदर है, तो दोनों एंगल्स ऑल्टरनेटिव इंटीरियर्स हैं। ठीक है, it means आपके पास x और y equal जो आ चुके हैं, it means जो x और y हैं वो क्या हैं, ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स हैं जो आपके पास इक्वल आ चुके हैं। अगर ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स इक्वल आ चुके हैं तो आप राइट कर सकते हो कि A B parallel to C D की ए बी सी डी के पैरेलल है। Clear. Now see the second question. In the given figure A B parallel C D, C D parallel E F. आपको गिवन है कि जो ए बी लाइन है वो सी डी के पैरेलल है और सी डी लाइन किसके पैरेलल है, ई एफ के पैरेलल है। तो पहले तो ये क्लियर ही हो जाता है कि अगर एक लाइन दूसरे के पैरेलल है और सेकंड वाली लाइन थर्ड के पैरेलल, तो फर्स्ट और थर्ड भी आपस में पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, उसके बाद आपको पता करना है Y ratio Z is equal to three ratio seven है, वाई और जेड के रेशियो थ्री रेशियो सेवन है, तो फाइंड एक्स, तो आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, अब यहाँ पर आप सोल्यूशंस देखिए, A B parallel C D दे रखा है, गिवन है आपको, C D parallel E F ये भी गिवन है। अगर ए बी सी डी के पैरेलल है, सी डी ई एफ के पैरेलल है, तो ए बी ई एफ के भी पैरेलल हो जाएगी। ठीक है, दोनों इक्वेशन से। अब हम ये लें कि अगर दो लाइंस पहले वाली पैरेलल लें, ए बी और सी डी पैरेलल्स हैं, ठीक है, तो एक्स और वाई जो हैं ये को इंटीरियर एंगल्स बनते हैं। ठीक है, को इंटीरियर मीन्स एक ही तरफ के अंदरले कोण, ठीक है, और इनका सम होता है वन एटी।
तो मैंने वन एटी लिख लिया, को इंटीरियर एंगल्स हैं ये, ठीक है। इसको यहीं पर लीव कर दिया, फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट नंबर डाल के फर्स्ट क्वेश्चन डाल दिया इसको, ठीक है। अब आपको दे रखा है वाई और जेड रेशियो क्या है, थ्री सेवन। अगर वाई रेशियो जेड दे रखा है, कभी भी कोई चीज़ रेशियो में दी होती है तो हम उसको हमेशा किस में लिखते हैं, थ्री एक्स, एक्स साथ में लगा देते हैं, लेकिन यहाँ पर एक्स नहीं लगाया मैंने, ए और दोनों तरफ ए लगाया है, ठीक है, क्योंकि एक्स ऑलरेडी आपके पास क्वेश्चंस में आ रहा है, इसलिए मैंने एक्स नहीं यूज़ किया। Y is equal to three A suppose कर लिया और Z is equal to seven A ले लिया, ठीक है। कोई भी कॉन्स्टेंट आप साथ में ले सकते हो। अब देखिए बेटा, बीच वाला लाइन को छोड़ दीजिए एक बार, ठीक है। सपोज कर लो बीच वाला लाइन नहीं है तो हमारे पास ए बी और ई एफ है, और ए बी ई एफ क्या है, पैरेलल हैं, हम ये शो कर चुके हैं, ठीक है। अगर दो लाइंस पैरेलल हैं तो दोनों के ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स इक्वल होंगे। एक्स लेफ्ट में है और जेड राइट में है, तो ये ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल बन रहे हैं, ठीक है। और ये आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। आप देखो बीच में ये, ये लाइंस रिमूव कर दो, ठीक है। अब देखो ए बी पैरेलल किसकी है, ई एफ की है, ठीक है। तो एक्स और जेड कौन से एंगल हो गए, ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल, तो आपस में क्या होंगे, ये इक्वल होंगे, ठीक है। X is equal to Z के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, जेड आ गई, तो आप इसको फर्स्ट क्वेश्चन में पुट कर सकते हो, जहाँ पर लिख रखा है ना X plus Y is equal to one eighty, तो एक्स की जगह आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पर जेड लिख सकते हो, Z plus Y is equal to one eighty आ गया। जेड की वैल्यू आपके पास पता है सेवन ए है, ए लिखी हुई है, वाई की थ्री ए है, तो यहाँ पर seven A plus three A ten A हो जाएगा, ten is equal to one eighty और ए की वैल्यू आपके पास फाइंड आउट हो जाएगी। ए की वैल्यू निकालने के बाद आप जेड की वैल्यू निकालोगे, जेड कितना था सेवन ए, यानी कि ए की आपके पास एटीन वैल्यू दे रखी है, वो मल्टीप्लाई हो जाएगी सेवन से, वन ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। जेड की वैल्यू आ गई वन ट्वेंटी सिक्स, लेकिन जेड और एक्स आपस में क्या है, इक्वल है, तो एक्स की वैल्यू भी क्या आ गई, वन ट्वेंटी सिक्स आ गई। क्लियर। थर्ड क्वेश्चन देखिए, दो लाइंस हैं पैरेलल दे रखी हैं ए बी और सी डी और E F perpendicular C D. ये साइन जो होता है बेटा परपेंडिकुलर का होता है, यानी कि ई एफ लाइन जो है सी डी के ऊपर 90 डिग्री का एंगल बनाती है, इस साइन का मीनिंग ये होता है। तो E F perpendicular to C D, ये 90 डिग्री का एंगल इन्होंने शो भी कर रखा है बॉक्स बना के, स्क्वायर बना के यहाँ पर। और angle G E D one twenty six, G E D देखिए अब कौन सा है, angle G E D, G E D, ये वाला एंगल आपको 126 दे रखा है। और आपको ये सभी एंगल्स पता करने हैं, A G E, G E F, F G E, यानी कि ये, ये वाला एंगल, इस ट्रायंगल के सभी एंगल, ये वाला एंगल, ठीक है, एक अंदर का ये एंगल, एक ए जी ई, ये बाहर वाला एंगल, तीन एंगल्स आपको फाइंड आउट करने हैं। चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। अब देखिए बेटा सोल्यूशन, यहाँ मैंने एंगल्स बना लिए, एफ ई डी आपको 90 दे रखा है, ठीक है, एफ ई डी जिसके ऊपर एंगल होता है ना उसको बीच में रखते हैं, F E D 90 given है। जी ई डी, ये देखो डॉटेड लाइन दिख रही है आपको, ये सारा एंगल कितना दे रखा है आपको 126, ठीक है। अब आपको ये छोटा एंगल दे रखा है स्मॉल, ये वाला पता करना है, ठीक है। कैसे करोगे, अब जो बड़े वाला एंगल है जी ई डी, ठीक है, ध्यान से देखो, जो बड़े वाला एंगल है जी ई डी वो किसका सम है, जी ई एफ का, एक इस छोटे वाले का सम है, दूसरा एफ ई डी, इन दोनों का सम है, ठीक है ना। देखो ये बड़े वाले एंगल के बीच में आ रहे हैं दो छोटे एंगल्स, तो बड़े वाला एंगल जो है वो दोनों छोटे एंगल्स का सम के बराबर है। इनकी वैल्यूज पुट कर दो, जी ई डी की वैल्यू 126, जी ई एफ हमें पता नहीं है, और एफ ई डी की वैल्यू 90 डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ से आपका G E F angle find out हो जाएगा 36 डिग्री, आपका ये स्मॉल वाला एंगल्स फाइंड आउट हो गया, ठीक है। अब हमने करना है फाइंड आउट ये वाला ग्रीन लाइन वाला एंगल पता करना है, यानी कि ए जी ई एंगल पता करना है, ठीक है। अब देखिए बेटा, ए बी पैरेलल किसके लाइन, सी डी के पैरेलल है। अगर दो लाइंस पैरेलल हैं और एक ट्रांसवर्सल उसको कट कर रही है, ट्रांसवर्सल कौन सी ली, जी और ई ली हमने, ठीक है। तो ये वाला एंगल देखिए कौन सा बन रहा है आपके पास, ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल कौन सा, ए जी ई, एक तो ये तो हो गया, राइट साइड में ये पूरा एंगल जी ई डी, ये दोनों क्या है, ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है। जी ई डी की वैल्यू ऑलरेडी आपको पता है 126, तो ए जी ई की वैल्यू भी 126 आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बेटा, एंगल दिस वन और दिस, दोनों एंगल्स एक लाइन के ऊपर बने हुए हैं, एक लाइन है ए बी उसके ऊपर है ना दोनों एंगल्स, दोनों क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं। लीनियर पेयर दोनों का सम क्या है, 180 डिग्री है, ठीक है। तो ए जी ई एंड ई जी एफ, ठीक है, इन दोनों का सम क्या है, 180 है। ए जी ई की वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, 126 आप पुट कर दोगे और आपकी ए जी एफ की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, ठीक है। तो आपको जो तीनों एंगल से है वो आपको पता चल गई, ठीक है बेटा। इसकी प्रैक्टिस करो, जितनी प्रैक्टिस करोगे ये उतनी ही थ्योरम्स आपको लर्न होंगी, ठीक है। और आपको अच्छे से, जैसे मैंने देखो नोटबुक बना रखी है ना, ऐसे आप भी अपनी फेयर नोटबुक बहुत सुंदर सुंदर बनाओगे। Thank you.